Hello everyone, welcome back to our channel. अगर आपको पिछले किसी साल की एरियर सैलरी मिलती है तो उसके लिए form 10E को फिल किया जाता है, जिससे कि हमें सेक्शन 89(1 का रिलीफ मिल जाता है और हमारा टैक्स थोड़ा कम हो जाता है। तो आज के वीडियो में हम यही देखने वाले हैं कि ऑनलाइन income tax पोर्टल पर आप form 10E को कैसे फिल करेंगे, इसे ई वेरीफाई करेंगे और कैसे इसमें जो रिलीफ का अमाउंट आता है वो हमारे आईटीआर फॉर्म में ऑटो पॉपुलेट होता है। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए एक फॉर्म 16 ले लेते हैं। यहाँ पर हमने एक फॉर्म 16 ले लिया है जिसमें कि ग्रॉस सैलरी है 8 लाख रुपए की। newtaxregime में ये कैलकुलेशन हुई है तो कोई भी डिडक्शंस हमें यहाँ देखने को नहीं मिलते हैं। और इसकी एरियर शीट देखेंगे तो इसमें कितने साल का एरियर है, 1 2 3 4, 4 साल का एरियर है और पांचवा साल ये जो है ये करंट फाइनेंशियल ईयर है। जो ये करंट फाइनेंशियल ईयर है ये एरियर नहीं माना जाता है, ये आपकी करंट फाइनेंशियल ईयर की सैलरी है और एरियर जो है वो आपका पिछले 4 साल का इसमें इंक्लूड हुआ है। तो टोटल मिलाकर यहाँ पर 8 लाख आ जाता है जो कि हमें अपने फॉर्म 16 में दिख रहा है। जो हमारी करंट एक्चुअल सैलरी है इस साल की वो तो हमारी कम है, सिर्फ 6 लाख की सैलरी है और इस पर हमें newtaxregime में पूरी पूरी टैक्स की छूट मिल जाती है। लेकिन जब इसमें एरियर सैलरी भी इंक्लूड हो गई तो ये टैक्सेबल हो गई। अब हम इसमें रिलीफ कैलकुलेट करेंगे जिससे कि हमारा थोड़ा बहुत रिफंड बनकर निकल आए। अब स्टार्टिंग हमें कहाँ से करनी है, तो सबसे पहले तो हम अपने आईटीआर फॉर्म को फिल कर लेंगे अपने फॉर्म 16 के अकॉर्डिंग। जैसे जैसे हमारे फॉर्म 16 में यहाँ पे फिगर्स दी हुई हैं वैसे हम अपने आईटीआर फॉर्म को फिल कर लेंगे। आईटीआर 1 फिल करेंगे अगर सिर्फ सैलरी है और इंटरेस्ट इनकम है, और आईटीआर 2 को फिल करेंगे अगर सैलरी के साथ साथ आप स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट करते हैं या फिर आपके पास क्रिप्टो है या फिर आप ऑनलाइन गेमिंग में इन्वेस्टमेंट करते हैं, इस तरह की केसेस में आईटीआर 2 फाइल होती है। और सिर्फ सैलरी है तो आप आईटीआर 1 फाइल करेंगे। तो हम आईटीआर 1 ले लेंगे। आईटीआर 1 में हम ये सारी चीज़ें फिल कर लेंगे। तो इसी तरह से नीचे हमारा जो टैक्स निकल के आएगा आईटीआर फॉर्म में वो भी इतना ही आएगा जो कि फॉर्म 16 में है। और जब हम 10E को बना लेंगे और उसे ई वेरीफाई कर लेंगे तो जो ये हमारा पॉइंट नंबर 16 में रिलीफ अंडर सेक्शन 89 जो अभी हमें 0 दिख रहा है, यहाँ पर कुछ ना कुछ हमें रिबेट मिल जाएगी और हमारा जो टैक्स है ये कम हो जाएगा, हमारा रिफंड बन जाएगा। तो चलिए income tax साइट पर चलते हैं और पहले हम इस फॉर्म को पूरा अपने आईटीआर फॉर्म में फिल कर लेंगे। एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है कि जो भी आप ग्रॉस सैलरी ले रहे हैं अपने आईटीआर फॉर्म में वो आपके 26 एएस से भी मैच करनी चाहिए। अगर मैच नहीं कर रही है तो उस केस में भी जो आपकी सैलरी आईटीआर फॉर्म में जा रही है वो 26 एएस से कम नहीं होनी चाहिए।
आप हमेशा ज़्यादा इनकम का ही आईटीआर फाइल करेंगे या फिर 26 एएस से मैच करके आईटीआर को फाइल करेंगे। अगर 26 एएस से कम आपने अपनी इनकम दिखा दी तो आपको ज़रूर डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस आ जाएगा। तो चलिए income tax साइट पे चलते हैं। अब यहाँ पर हम बहुत ही क्विक वे में टेन ई की फाइलिंग करेंगे। हम कोई भी एक्सेल शीट यहाँ पे प्रिपेयर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि टेन ई को आप चाहें एक्सेल में बनाएं, चाहें आप किसी थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर की या ऐप की मदद से बनाएं, आपको इस साइट पर आकर टेन ई को फिल करना ही पड़ेगा। अगर आपने यहाँ पर इसे फिल नहीं किया, ई वेरीफाई नहीं किया, तो इसका क्लेम आपको नहीं मिलेगा, ये रिजेक्ट हो जाएगा। इसलिए हम डबल कैलकुलेशंस नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट यहाँ पे फिलिंग करेंगे और अपने फॉर्म को ई वेरीफाई कर देंगे। तो सबसे पहला काम आपको करना है कि जितने भी साल का आपको एरियर मिला है उसका आईटीआर फॉर्म आपको डाउनलोड कर लेना है। तो इसके लिए हम ई फाइल में जाएंगे, यहाँ पर income tax रिटर्न्स, यहाँ पर व्यू फाइल रिटर्न्स, और यहाँ पर हमें जो ऑप्शन मिलता है डाउनलोड फॉर्म का, यहाँ से हम अपने पिछले चार साल के आईटीआर फॉर्म्स को डाउनलोड कर लेंगे। फॉर्म्स डाउनलोड करने के बाद आपको फिगर्स कहाँ से लेनी है वो हम बाद में देखेंगे, पहले हम टेन ई को ओपन करते हैं। इसके लिए हम ई फाइल में जाएंगे, यहाँ पर income tax फॉर्म्स, यहाँ पर file income tax forms, persons with business income पर आएंगे और यहाँ पर मिलेगा form ten E, assessment year 24-25, continue, let's get started. Arrear salary मिली है तो यहाँ पर टिक लगाएंगे, कंटिन्यू करेंगे। सबसे पहले है पर्सनल इन्फॉर्मेशंस, इसको ओपन करके कंफर्म कर देंगे। इसके बाद है एरियर सैलरी। अब हमें जो फिलिंग स्टार्ट करनी है वो हमें फर्स्ट नंबर पॉइंट से स्टार्ट नहीं करनी है, हम नीचे आएंगे, यहाँ पर हमें मिलेगा टेबल ए सिक्स पॉइंट के नीचे, यहाँ पर हमें ऐड डिटेल्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर हम लेंगे प्रीवियस ईयर। तो हमारे जो आईटीआर फॉर्म्स होते हैं वो असेसमेंट ईयर के हिसाब से चलते हैं, लेकिन टेन ई में जो कैलकुलेशन होती है ये प्रीवियस ईयर के हिसाब से होती है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आप कौन सी फिगर्स ले रहे हैं, फिगर्स आपकी कहीं यहाँ पर ऊपर नीचे ना हो जाए उसका ध्यान रखिएगा। प्रीवियस ईयर हमें यहाँ पर लेना है। अब हम अपनी एरियर शीट पे चलते हैं। एरियर शीट में हम ऊपर से कैलकुलेशन स्टार्ट नहीं करेंगे, हम यहाँ नीचे से कैलकुलेशन स्टार्ट करेंगे। और हमारा सबसे पहला यहाँ पर जो फाइनेंशियल ईयर है वो है बाईस तेईस। फाइनेंशियल ईयर है बाईस तेईस और इसका असेसमेंट ईयर होता है तेईस चौबीस। तो यहाँ पे हमें फाइनेंशियल ईयर दिख रहा है बाईस तेईस, हम इसी को ले लेंगे। और यहाँ पर हमें कितनी एरियर सैलरी मिली है, ये है eight seven eight double seven. Select करेंगे हम प्रीवियस ईयर बाईस तेईस।
एरियर सैलरी है हमारी eight seven eight double seven. यहाँ पे लिखा हुआ है सैलरी और pension, family pension received in arrear. यहाँ पर हमने एरियर सैलरी ले ली। अब यहाँ पर हमें लेनी है total income of the relevant previous year. Total income का मतलब होता है आपकी नेट टोटल इनकम जो कि डिडक्शंस के बाद आती है और इसी टोटल इनकम पर हमारा टैक्स कैलकुलेट होता है। अब हम अपने आईटीआर फॉर्म को ओपन करेंगे जो हमने डाउनलोड किए हैं। यह है प्रीवियस ईयर बाईस तेईस, इसका असेसमेंट ईयर हुआ तेईस चौबीस, तो हम तेईस चौबीस का आईटीआर फॉर्म ओपन करेंगे। अब आईटीआर फॉर्म में आपको जो फिगर लेनी है वो है ये टोटल इनकम। ये डिडक्शंस के बाद आपको ये हेड मिलेगा टोटल इनकम का और इसके बाद नीचे यहाँ पर हमारी टैक्स कैलकुलेशंस स्टार्ट हो जाती हैं। ये पेज नंबर है हमारा पाँच I T R one का। तो ये टोटल इनकम ये हमको लेनी है और जो टैक्स का अमाउंट लेंगे वो होगा ये वाला tax payable on the total income, this one. इसके बाद हमें यहाँ पर भले ही रिबेट मिल गया है और हमारा जो टोटल टैक्स है वो ज़ीरो हो गया है, लेकिन हमें जो टैक्स पेबल का अमाउंट लेना है वो यही वाला लेना है एट टू सेवन सिक्स। तो हम अपनी टोटल इनकम यहाँ से लेते हैं चार पंद्रह पाँच सौ दस, यहाँ पर लेंगे चार पंद्रह पाँच सौ दस और टैक्स ऑन टोटल इनकम ये लेंगे हम एट टू सेवन सिक्स। ये दोनों फिगर्स हमने अपने आईटीआर फॉर्म से ली हैं जो लास्ट ईयर हमने फाइल किया था। अब यहाँ पर जो भी कॉलम्स हाईलाइट हो रहे हैं उनमें हम फिगर्स लेंगे और जो हाईलाइट नहीं हो रहे हैं वो यहाँ पर सिस्टम अपने आप कैलकुलेट करता है। अब इस वाले कॉलम में क्या है कि आपकी ये जो टोटल इनकम है इसमें एरियर को इंक्लूड करने के बाद जो आपकी टोटल इनकम बनी वो यहाँ पर ऐड होके यहाँ पर अपने आप आ जाती है और इस टोटल इनकम पर जो टैक्स बन रहा है वो भी यहाँ पर अपने आप ही कैलकुलेट हो जाता है। अब यहाँ पर हमें क्या देना है, यहाँ पे है tax on total income as per the tax payer. ये जो है ये है सिस्टम ने जो कैलकुलेट किया है वो वाला टैक्स है और यहाँ पर हमें देना है कि हमारी कैलकुलेशन के हिसाब से कितना टैक्स बनता है इस वाली इनकम पर। तो हमारी कैलकुलेशन के हिसाब से भी यही टैक्स बनेगा क्योंकि यहाँ पर सिस्टम ने टैक्स स्लैब के हिसाब से ही ये रेट कैलकुलेट किया है। तो हम भी सेम ही यहाँ पर ले लेते हैं। सारी फिगर्स हमने यहाँ पे दे दी। अब जो डिफरेंस अमाउंट है इसका आठ हज़ार का और तेरह हज़ार का ये यहाँ पे कैलकुलेट हो गया है। Difference between column number six and column number five, इसको हम ऐड कर देते हैं। ये हमारा एक साल का एरियर यहाँ पर ऐड हो गया। अब हम एक और साल का यहाँ पर ऐड करेंगे, फिर से जाते हैं ऐड डिटेल्स।
यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे प्रीवियस ईयर। अब बाईस तेईस का तो हम कर चुके हैं, तो हम प्रीवियस ईयर यानी कि फाइनेंशियल ईयर इक्कीस बाईस को लेंगे, जिसका कि असेसमेंट ईयर होगा बाईस तेईस, यानी कि असेसमेंट ईयर बाईस तेईस की आईटीआर फॉर्म अब हमें डाउनलोड करनी है। और यहाँ से हम फिगर्स लेंगे। सबसे पहले लेंगे टोटल इनकम। तो ये हमने आईटीआर फॉर्म डाउनलोड किया है और इसमें यहाँ पर ये टोटल इनकम हमें दिख रही है जो कि डिडक्शंस के बाद आई है, ये है चार लाख बयासी हज़ार पाँच सौ सत्तर। यहाँ पर ले लेते हैं हम चार लाख बयासी हज़ार पाँच सौ सत्तर। और यहाँ पर हमें लेनी है एरियर सैलरी जो कि हमें शीट से मिलेगी। तो इस वाले ईयर का बाईस तेईस का तो हम कर चुके हैं, अब हमारी इक्कीस बाईस की बारी आती है। यहाँ पर एरियर सैलरी है चौहत्तर चार सौ छियानवे और यहाँ पर इस वाली इनकम और इस वाली एरियर सैलरी को ऐड करके जो टोटल इनकम आई वो यहाँ पर ऑटो कैलकुलेट होकर आ गई है। यहाँ पर हमें लेना है टैक्स ऑन टोटल इनकम, यानी कि इस वाली इनकम का जो टैक्स है, और ये हमें अपने आईटीआर फॉर्म से मिलेगा। यहाँ पर है tax payable on total income ग्यारह हज़ार छः सौ उनतीस। भले ही हमें बाद में रिबेट मिल गया है और हमारी टैक्स है वो नील हो गया है, लेकिन हम जो टैक्स का अमाउंट लेंगे वो यही वाला लेंगे, ग्यारह हज़ार छः सौ उनतीस, ग्यारह छः सौ उनतीस। और यहाँ पर हमें लेना है इस वाली इनकम का टैक्स। ये सिस्टम ने ऑटो कैलकुलेट किया हुआ है तो हम इसी को ले लेंगे चौबीस आठ सौ सत्तर। ये डिफरेंस आ गया दोनों कॉलम्स का, पाँच नंबर और छः नंबर, और इसे हम ऐड कर देंगे। अब हमने यहाँ पर दो साल का एरियर ले लिया है, बाकी के दो साल जो बचे हैं वो भी इसी तरह से ऐड किए जाएंगे। अब हम ऊपर चलते हैं फर्स्ट नंबर पॉइंट पर, वहाँ पर अब हमें क्या करना है, यहाँ पर अब हमें लेना है total taxable income excluding salary और फैमिली पेंशन। यहाँ पर हमें करंट फाइनेंशियल ईयर की सैलरी लेनी है जिसमें कि एरियर सैलरी इंक्लूड नहीं होनी चाहिए। वो हमने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। वापस चलते हैं अपनी एरियर शीट पर। जो हमारी करंट फाइनेंशियल ईयर की सैलरी है वो है छः लाख चौबीस हज़ार एक सौ पिछहत्तर। इसमें कोई भी एरियर इंक्लूड नहीं है। इसी अमाउंट को अब हमें यहाँ पर लेना है छः चौबीस एक पिछहत्तर। इसके बाद सेकंड नंबर पॉइंट में है सैलरी रिसीव्ड इन एरियर। तो जो अभी हमने नीचे कैलकुलेशंस की हैं, दो एरियर्स इंक्लूड किए हैं, वो दो एरियर यहाँ पर अपने आप इंक्लूड होकर आ गए हैं। एक है हमारा एटी सेवन थाउजेंड का एरियर और दूसरा है हमारा चौहत्तर हज़ार समथिंग का एरियर। वो दोनों इंक्लूड होकर यहाँ पर आ जाएंगे। जब आप अपनी चार साल की एरियर सैलरी ऐड करेंगे टेबल ए में, तो आपके जो चारों साल के एरियर हैं वो यहाँ पर इंक्लूड होके आ जाएंगे। इसके बाद थर्ड नंबर पॉइंट है total income as increased by the salary arrear, यानी कि ये फर्स्ट नंबर और दो नंबर ये दोनों ऐड होके यहाँ पर अपने आप आ जाते हैं। फिर है फोर्थ नंबर पॉइंट में tax on total income as per the system calculation. तो ये इस वाली सैलरी थर्ड नंबर पॉइंट पर जो आपकी इनकम है इस पर कितना टैक्स बन रहा है वो सिस्टम ने अपने आप यहाँ पर कैलकुलेट कर दिया है।
थर्टी फाइव थाउज़ेंड का टैक्स बन रहा है इस वाली इनकम पर। नीचे स्क्रॉल करेंगे, इसके बाद है tax on total income as per the tax payer, तो एज पर टैक्स पेयर भी ये इतना ही टैक्स अमाउंट होगा। इसके बाद है फिफ्थ नंबर पॉइंट में tax on total income as per the system calculation as per item number one. यहाँ पर ज़ीरो ऑटो कैलकुलेट हो रहा है। ज़ीरो क्यों आ रहा है? ये बोल रहा है कि आपके फर्स्ट नंबर पॉइंट में जो इनकम है उस पर कितना टैक्स बनता है। फर्स्ट नंबर पॉइंट क्योंकि हमारा सात लाख रुपए से कम की सैलरी है, इसलिए फर्स्ट नंबर पॉइंट में कोई भी टैक्स नहीं बन रहा है, हमें रिबेट मिल जाता है न्यू टैक्स रिजीम में सात लाख रुपए तक की इनकम पर। तो यहाँ पर हमारा कोई भी टैक्स ऑटो कैलकुलेट नहीं हो रहा है। फिफ्थ नंबर पॉइंट में ज़ीरो आ जाएगा। Tax on total income as per the tax payer, आप क्या कह रहे हैं कि आपके हिसाब से इस पर कितना टैक्स बनना चाहिए। तो इस केस में यहाँ पर आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ध्यान रखनी है। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर छः लाख जो हमारी ऊपर इनकम दिख रही है, छः लाख पर यहाँ पर टैक्स बन जाएगा, क्योंकि ओल्ड रिजीम में हमें रिबेट सिर्फ पाँच लाख रुपए तक की इनकम पर मिलता है। तो उस केस में अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं तो आपकी ये जो टोटल इनकम यहाँ पे दिख रही है छः लाख चौबीस हज़ार की, इस पर आपको टैक्स की कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और टैक्स का अमाउंट आप यहाँ पर देंगे, tax as per the tax payer. लेकिन अगर आप न्यू रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा सात लाख रुपए तक की इनकम पर, तो यहाँ पर आप उस केस में ज़ीरो ले सकते हैं। हम न्यू टैक्स रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं तो हम यहाँ पर ज़ीरो रहने देंगे। इसके बाद सिक्स नंबर पॉइंट आता है tax on salary received in arrear difference of item number four and five. ये ऑटो कैलकुलेट हो जाएगा डिफरेंस फोर एंड फाइव का। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ इसको देखना है कि हम ओल्ड टैक्स रिजीम में फाइलिंग कर रहे हैं या न्यू टैक्स रिजीम में, उसी हिसाब से हम यहाँ पर टैक्स कैलकुलेशन करके लिखेंगे। इसके बाद सारा फॉर्म ऑटो कैलकुलेट होता है। तो हमने फिगर्स यहाँ पे हमने सारी इनपुट कर दी हैं और यहाँ पर जो हमारा एट नंबर पॉइंट में रिलीफ कैलकुलेट होकर आया है वो है सोलह हज़ार छः सौ इकतीस का। जो ये आपका फॉर्म है इसे सेव करिए। यहाँ पर वेरिफिकेशन है, इसे ई वेरीफाई करना है आधार ओटीपी से। सबसे पहले प्रीव्यू देख लीजिएगा, आप सेटिस्फाइड हैं तो आप इसे ई वेरीफाई कर सकते हैं। ई वेरीफाई करने के बाद हम जाएंगे अपने आईटीआर फॉर्म पर और आईटीआर फॉर्म में आपने जिस तरह से ये फॉर्म सिक्सटीन हमारा भरा हुआ है उसी तरह से भर रखा होगा पहले से ही। आपको सिर्फ जाना है यहाँ रिलीफ वाले कॉलम पर। चलिए आईटीआर वन को ओपन कर लेते हैं। ये हम आईटीआर वन पर आ गए हैं। यहाँ पर हम सैलरी की फिगर ले लेंगे आठ लाख चार हज़ार जो हमारे फॉर्म सिक्सटीन में है। इसे डिलीट कर देंगे।
सेव कर देंगे। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज वो आपके यहाँ पर ए आई एस से ऑटो पॉपुलेट हो जाते हैं, लेकिन आपको एक बार फिगर्स को ज़रूर चेक कर लेना है कि वो सही से यहाँ पर रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, वरना आप इसे मैनुअली एडिट भी कर सकते हैं। इसके बाद डिडक्शंस हैं जो कि newtaxregime में हमें नहीं मिलते हैं, तो हम इसे भी कंफर्म कर देते हैं। इसके बाद टैक्स पेड आता है। यहाँ पर फॉर्म 26 ए एस से हम जो भी हमारा टी डी एस रिफ्लेक्ट हो रहा है वो ले लेंगे। अब टैक्स लायबिलिटी पे जाएंगे। यहाँ पर हमारे टोटल टैक्सेस फिफ्थ नंबर पॉइंट में बन रहे हैं, वही जो हमारे फॉर्म 16 में आ रहे हैं। और यहाँ पर हमें सिक्स नंबर पॉइंट में मिलता है रिलीफ अंडर सेक्शन 89, और यहाँ पे लिखा हुआ है fill form 10E to claim relief. पहले आपको form 10E भरना है, उसे ई वेरीफाई करना है, उसके बाद जो उसका अमाउंट होगा वो यहाँ पर ऑटो पॉपुलेट हो जाएगा। अगर ऑटो पॉपुलेट नहीं होता है तो आप इसे यहाँ पर मैनुअली एडिट भी कर सकते हैं। लेकिन अगर form 10E को फाइल किए बिना आपने यहाँ पर मैनुअली एडिट करके फिगर डाल दी और रिलीफ क्लेम कर लिया तो ये एक्सेप्ट नहीं होगा। अब हमें form 10E में जो रिलीफ मिल रहा था 16,000 समथिंग का, वो यहाँ पर हम ले लेते हैं। हमने यहाँ पर इमेजिनरी बेसिस पर अप्रॉक्सीमेट फिगर ले ली है, एग्जैक्ट नहीं ली है। अकॉर्डिंगली देखिए यहाँ पर हमारा जो बैलेंस टैक्स है वो कम हो गया और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमारे टोटल टैक्सेस आ गए, कंफर्म कर देंगे, प्रोसीड करेंगे और यहाँ पर हमारा रिफंड आ गया है 16,000 का, जो कि हमें दिख रहा है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर रिटर्न को प्रीव्यू करेंगे, यहाँ पे रिफंड अमाउंट भी दिख रहा है, यहाँ पे प्रीव्यू करेंगे रिटर्न को और रिटर्न को सबमिट कर देंगे। तो ये पूरा प्रोसेस था आपका आईटीआर फाइलिंग से लेकर के 10E को फिल करने तक का। I hope ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहा होगा और इसमें हमने स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें करके दिखाई हैं। कोई ज़रूरत नहीं है आपको अलग से एक्सेल शीट बनाने की या डबल कैलकुलेशंस करने की, बस आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी फिगर्स ले रहे हैं वो आपकी एक्यूरेट होनी चाहिए। बहुत ध्यान से आपको ये काम करना होता है, क्योंकि ये साइट की प्रॉब्लम चल रही है तो ऐसा भी हो जाता है कभी कि आपका फॉर्म लॉग आउट हो जाता है और आपने जितनी भी फिगर्स फिलअप की हैं वो सारी हट जाती हैं। तो उस केस के लिए आप सिर्फ दो चीज़ें अपने पास पेपर में नोट करके रख सकते हैं, एक तो आपकी टोटल इनकम और दूसरा आपका टैक्स का अमाउंट। ये दोनों चीज़ें आपको अपने डाउनलोडेड आईटीआर फॉर्म से मिलती हैं। वहाँ से आप सिर्फ ये दो चीज़ें नोट करके रख लीजिए, एक चार्ट बना लीजिए। आपके जितने भी चार असेसमेंट ईयर्स हैं उनकी चारों असेसमेंट ईयर्स की टोटल इनकम और टोटल टैक्स, बस ये दो फिगर्स आपको चाहिए हैं। बाकी सारी कैलकुलेशन ये फॉर्म अपने आप कर देता है। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। Thank you so much for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay safe and healthy. Bye bye.